इस कैसे हैं आप में नेहा धमायास चनल में आपका बहुत बस स्वागत करती हूँ आज की वीडियो में आपको जीवा एरविदा ब्राइड के आवला शैंपू के बारे में रिविव दूएँगी इसके बारे मैं बताऊंगी कि ये शेंपू आपके बालों को किस तरीके से फायदा देता है डिटेल में गईज आज अपने इसका रिव्यू करेंगे यूज इस प्राइस बेनिफिट इन सब के बारे में उससे पहले गईज अगर आपने हमारी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज गईज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूले बेल आइकल पर प्रेस कर दें जिससे जो भी हम वीडियो डालते हैं उनका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंसता रहे तो चलिए गईज बिना टाइम वेश्ट के उपन बात कर लेते हैं आवला शेंपू जिसको जीवा एरविदा ब्रांट दारा मैनुफेक्चर किया गया है इससे पहले कि कई वीडियो में आपने देखा होगा कि मैंने आपको जीवा एरविदा ब्रांट के कई सारे प्रोजक्टों का रव्यू किया है जो कि आईरविदिक प्रोजक्ट बनाता है हर्वल प्रोजक्ट बनाता है चलिए गया इस बात कर लेते हैं इसके यूजिस के बारे में तो आवला शेम्पू यानि कि ये आवला से मिलकर बना हुआ है जो कि आपके बालों को जड़ने से रोकने में मदद करता है आपके बालों में जो डेंटरफ है वो उसे पूरी तरीके से रिमूव करता है इसके अंदर के इस एंटी फंगल गुड़ पाए जाते हैं जो कि फंगल इंफेक्शन को दूर करके डेंटरफ को पूरी तरीके से जड़ से खतम करते हैं और बालों के जड़ने को रोकते हैं नेचरली तरीके से आपके बालों को ये कंडिशन करेगा, ये कंडिशनर टाइप का शेंपू है, बहुत ही ज्यादा अच्छा है, जो आपके बालों को जड़ों से मजबूत बनाने में मदद करता है, इसके अंदर जो इंग्रीडियेंट मिला जाते हैं, सारे नेचरल से जो आपके बालों को जड़ों से मजबूत बनाने में मदद करते हैं, वैसे आवला तो बालों के लिए बहुत ही जादा बैस्ट होता है, और आवला नकिवल बालों के लिए अच्छा होता है, बलके आंखों के लिए भी बहुत ही ज्यादा बैस्त होता है, आपके बालों को आपके बालों को जड़ो से मजबूत बनाने काम करेगा और बालों की ग्रोध में भी मदद करता है मंदद करना है इसका प्राइस एक सु पचास रुपए 200 ml की बोटल का अपोर्डवी कर सकते हैं आप बोलेंगे किसको हम कहां से खरीदे तो guys ये शेंपू आपको मार्केट में भी मिल जाएगा या फिर आप इसे ऑललाइन भी खरीज सकते हैं जैसे के जीवा एरवेदा ब्रांट की साइट पर जाके या फिर आप इसे खरीज सकते हैं जैसे आपको सही लगे वहां से आप इसको खरीज सकते हैं वह आपकी चो ऐसे मैं तो guys आपको औरलाइन खरीदने के लिए सज़श्ट करूंगी क्योंकि औरलाइन ये आपको काफी अच्छी डिस्कॉड में मिल जाता है और guys मैंने description box में लिंक भी शेयर कियो है और इस लिंक तरीके से कंडिशन करने में मदद करेगा क्योंकि नेचरल इंग्रीडियन्ट के साथ मिलकर बना हुआ है और guys इस शेंपू के कोई side effect नहीं है पर अगर इस शेंपू को लगाने के बाद आपके बाल और ज्यादा जढ़ रहे हो तो उसी टाइम इसे लगाना बंद कर दें औ तो guys आज की वीडियो में बस आपको इतना ही मताना चाहूंगी अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्रीज लाइक कीजिए फ्रेंडों के साथ शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए जिससे आपको हमारे नइने वीडियो के अपडेट मिलती रहे नएनी जानकार जाननी चाहिए तो आप कमेंट फोक्स में भी जाके कमेंट कर सकते हैं हम आपके लिए हमिसा एबलिबर रहेंगे आपकी सायता जरूर करेंगे सो गईस हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें धन्यवाद